दोस्तों, आज की क्लास में हम इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन का DERIVATIVE चल रहा था, उसे और ज़्यादा अलग तरीके से उसके स्मार्ट क्वेश्चनों को क्योर करने की कोशिश करेंगे। मेरे दोस्तों, मेरा टॉपिक चल रहा था derivative of inverse trigonometric function. प्यारे दोस्तों, जब भी हम कोई टॉपिक लें तो हम जैसा कि पिछली क्लासों से चर्चा में कर रहे हैं, हमें फॉर्मूले सबसे पहले लिखने चाहिए, तो हम सबसे पहले फॉर्मूलों को अंडरस्टैंड करेंगे। प्यारे दोस्तों, ध्यान से देखना, सब बताते चलना। आ, ये फंक्शन और ये उसका DERIVATIVE बोले तो dy by D x, सब बताना। DERIVATIVE के फॉर्मूले की इस्तेमाल की बात कर रहे हैं हम। इनवर्स चल रहा है तो इनवर्स की चर्चा। साइन इनवर्स एक्स का derivative one upon under root one minus x square. अगर किसी भी मित्र को आते हैं तो ज़्यादा अच्छा है, वो मेरे से भी पहले अपनी कॉपी पे लिखे, बहुत मज़ेदार हैं और आप उम्दा लिख सकेंगे। आप कॉस इनवर्स एक्स का DERIVATIVE यही होता है, बस माइनस साइन आता है दोस्तों। फिर टेन इनवर्स एक्स का derivative one upon one plus x square. Cot inverse x का DERIVATIVE मेरे दोस्तों यही होता है, बस माइनस साइन आता है। फिर प्यारे दोस्तों सेक इनवर्स एक्स का derivative one upon x under root x square minus one होगा। कॉसिकेंट इनवर्स एक्स का DERIVATIVE प्यारे दोस्तों यही होता है, बस माइनस का साइन आएगा। प्रोडक्ट रूल कब लगता है दोस्तों? जब दो वेरिएबल मल्टीप्लाई में हो। फॉर्मूला क्या था? बोल के बताओ, बोल के बताना है। पहले वाला एज it is, दूसरे वाले का DERIVATIVE प्लस दूसरे वाला एज it is, पहले वाले का DERIVATIVE. क्वेश्चन रूल कब लगता है? जब डिनोमिनेटर में वेरिएबल हो। कैसे लगते थे? नीचे वाले का होल स्क्वायर, नीचे वाला एज it is, ऊपर वाले का DERIVATIVE माइनस ऊपर वाला एज it is, नीचे वाले का DERIVATIVE. मेरे साथ साथ बोलें तो हम अच्छे से कर सकेंगे। चेन रूल कब लगता है? जब भी पावर बेस एंगल गड़बड़ हो। पहले किसका DERIVATIVE करते हैं? पावर का इंटू बेस का इंटू एंगल। इनवर्स के क्वेश्चनों में अगर साइन इनवर्स का एंगल बड़ा आ जाए मेरे दोस्तों, बड़ा एंगल आ जाए, तो हमने पढ़ा था तब प्रोडक्ट क्वेश्चन चेन रूल से DERIVATIVE नहीं करना, तब सबसे पहले सिंप्लीफाई करना। ये सिंप्लीफाई करने के लिए हम इलेवेंथ के कुछ फॉर्मूलों का प्रयोग करेंगे। ये इलेवेंथ के फॉर्मूले ट्रिग्नोमेट्री के हैं, अक्सर इसमें भूल जाते हैं लोग, तो सब लिखकर इसको रिवाइज करेंगे। लिख लें क्योंकि आज इसके ही हम डीपर क्वेश्चन को करेंगे। प्यारे दोस्तों याद दिलाएं, जिनको याद हो बोलते चलना, बताते चलना। साइन टू ए के हमने कितने फॉर्मूले पढ़े थे? आप कहेंगे दो, शाबाश। जिनको आता है लिखें और बोल के बताएं। Two sine A cos A, इसे हाफ एंगल फॉर्मूला भी कहते हैं क्योंकि टू ए का ए हो गया। दूसरा इसका फॉर्मूला था दोस्तों two tan A upon one plus tan square A. प्यारे दोस्तों इसी तरह कॉस टू ए के कितने थे? चार। गीत गाते थे हम, गाएंगे। प्यारे दोस्तों क्या था? Cos square A minus sine square A.
इलेवेंथ हमने इसके हमने याद करने के तरीके बना लिए थे दोस्तों। One minus two sine square A, two cos square A minus one, बड़े वाला one minus tan square A upon one plus tan square A. प्यारे दोस्तों टेन टू ए का टू टेन ए अपॉन यही होता है, बस बीच का साइन चेंज होता है, one minus tan square A. प्यारे मेरे मित्रों, इसके बाद ये this is first type of formula, हम इसके बाद सेकंड टाइप ऑफ फॉर्मूला पे आए। Sine three A, sine three A का क्या था दोस्तों? Three sine A minus four sine cube A. शाबाश दोस्तों, लिखें, कोशिश करें लिखने की ताकि याद हो जाए, बोलने की कोशिश करें। कॉस थ्री ए का four cos cube A minus three cos A. Tan three A का सबसे शानदार three tan A minus tan cube A, cube है ये, upon one minus three tan square A. प्यारे दोस्तों, थर्ड टाइप के जो मशहूर फॉर्मूले सबसे ज्यादा बार लगेंगे, वन प्लस कॉस थीटा का formula two cos square theta by two, one minus cos theta का two sine square theta by two, sine theta का half angle formula that is 2 sin theta by 2 cos theta by 2. These are the various formulas. इसके अलावा sin A plus B, cos A plus B, tan A plus B का and CD formulas, ये हमने सबने पढ़े थे, इसे रिवाइज जरूर कर लें। आइए आगे के कुछ शानदार क्वेश्चनों पे हम प्रयोग में चलते हैं। हम होंगे कामयाब, होना है दोस्तों। एक बहुत शानदार क्वेश्चन है सीबीएसई के अंदर, एक बार बोर्ड के अंदर पेपर में एग्जाम में पूछा जा चुका। It's a very smart question. प्यारे दोस्तों, यहाँ पर कुछ चीज़ें नहीं है, नई चीज़ें, उसे बहुत ध्यान से सुनना। पहले मैं एक अलग सी चीज़ आपके साथ चर्चा कर लेना पसंद करूंगा जो कि एकदम इनोवेटिव है, उसे बहुत ध्यान से आप मेरी बात को सुने। मान लो कोई फंक्शन आ जाए टू की पावर एक्स, इसका आपको DERIVATIVE करना हो, तब मेरे दोस्तों बड़े ध्यान से सुनना, यहाँ नीचे कांस्टेंट है और ऊपर वेरिएबल है, तो आप x की पावर n का DERIVATIVE का फॉर्मूला नहीं लगा सकते, n x की पावर n माइनस वन नहीं लिख सकते क्योंकि उसमें नीचे वेरिएबल था ऊपर पावर थी। ध्यान से सुन लेना, इसका अगर DERIVATIVE करना हो तो x की पावर n का फॉर्मूला नहीं लगेगा क्योंकि यहाँ बेस कांस्टेंट है, पावर वेरिएबल है, you can not use the formula n x की पावर n माइनस वन। तो सवाल होता है कि हम कैसे करें इसको, ध्यान से देखना हम कैसे करें, उसकी चर्चा हम आपके साथ करेंगे।
प्यारे दोस्तों अब इसका DERIVATIVE नहीं हो सकता। नियम कहता है जब भी पावर में वेरिएबल हो, क्या हो, जब भी पावर में वेरिएबल, तब x की पावर n का DERIVATIVE नहीं लग सकता। तो हम कैसे करें? अब मैं समझता हूं कि मेरी बीमारी है ये पावर x होना, अगर ये x हट जाए तो मैं कर जाऊंगा, अदरवाइज नहीं कर पा, कर सकता। तब ध्यान से सुने, एक फॉर्मूला था लॉग m की पावर n का, किसी को भी याद है तो बोलो, आप कहेंगे n आगे आ जाएगा, n log m। मेरे दोस्तों इस फॉर्मूले के तहत मैं एक काम कर सकता हूं, इसके अंदर अगर लॉग ले लूं दोनों साइड तो ये पावर आगे आ जाएगी और मैं DERIVATIVE आसानी से कर पाऊंगा। इसीलिए मैं लिखा टेकिंग लॉग बोथ साइड, बिल्कुल ध्यान से देखते रहना। लॉग अगर मैं ले लूं दोनों तरफ तो क्या बन जाएगा दोस्तों, फंक्शन बोलना क्या बन जाएगा, लॉग वाई, दोनों तरफ लेना पड़ेगा, लॉग टू की पावर एक्स। क्या ये आ गया? क्यों किया लॉग, क्यों लिया? ताकि ये पावर जो थी इस फॉर्मूले को लग के मैं आगे ले आऊं। दोस्तों इस पावर को यहां से हटा के आगे ले आऊं। अब पावर वेरिएबल नहीं बची, इसीलिए मैं सीधा DERIVATIVE कर सकता हूं। मैं लिखा differentiate with respect to x, chain rule से करना ध्यान से। इसका DERIVATIVE कर रहा हूं, पावर है नहीं, लॉग का करूं तो क्या आएगा वन बाय वाई, एंगल का करूं तो क्या आएगा d y by d x. ध्यान से देखो इसका DERIVATIVE, लॉग का करा, लॉग एक्स का वन बाय एक्स होगा, लॉग वाई का वन बाय वाई होगा, बेस का हो गया, एंगल वाई का क्या होगा d y by d x. अब इसमें ध्यान से प्यारे दोस्तों, इसमें देख के बताओ क्या प्रोडक्ट रूल लगेगा ना मेरे दोस्तों। ये ध्यान से देखो, ये कांस्टेंट है, वेरिएबल तो केवल एक है, वेरिएबल एक हो तो प्रोडक्ट रूल नहीं लगेगा। बिल्कुल ध्यान से देखना, नियम हम पढ़ के आए बेस क्लास में, कांस्टेंट वेरिएबल के साथ आ जाए तो एज इट इज होता है, लॉग टू कांस्टेंट है, इसीलिए एज इट इज मेरे दोस्तों कांस्टेंट वेरिएबल के साथ आ जाए तो एज इट इज, और वेरिएबल का DERIVATIVE लिखना चाहिए जो कि वन आएगा। प्यारे मेरे दोस्तों d y by d x की वैल्यू आ गई, वाई की वैल्यू निकालनी होती है y log two, I got the derivative of two की पावर एक्स। ध्यान से देख लेना, टू की पावर एक्स का DERIVATIVE तो आ गया, लेकिन एक गड़बड़ है, यहाँ क्वेश्चन तो एक्स की टर्म में था, मेरा आंसर वाई की टर्म में आया, इसीलिए मेरे प्यारे दोस्तों मैं ध्यान से सुनना, ये वाई की वैल्यू कहाँ से लाऊं, वाई की वैल्यू यहाँ पे कहाँ से लाऊं, वाई की वैल्यू तो यहीं पे दी है, यही वैल्यू को उठा के मैं इसमें पुट कर दूं तो मेरा जो फंक्शन बनेगा वो क्या बन जाएगा, y की वैल्यू क्या आती प्यारे दोस्तों, टू की पावर x log to. ध्यान से देख लेना, this is very important. Two की पावर x का DERIVATIVE क्या होता है, टू की पावर x log to. इसलिए some people learn a formula, a की पावर x का DERIVATIVE a की power x into log a, that is very smart. Two की पावर x का DERIVATIVE कैसे करेंगे, लॉग लेके। कब लॉग लेना होता है नियम बताओ, जब भी पावर वेरिएबल में होगी। प्यारे दोस्तों इस वेरिएबल में जब पावर होती है इसकी बहुत डिटेल काम।
हम अपनी अगली एक्सरसाइज में differentiation by taking log, by helping through the log, ये हमारा अगला टॉपिक होगा, उसके अंदर तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, लेकिन इस शानदार क्वेश्चन में जो कि बोर्ड में पूछा जा चुका है ये आया, तो इसीलिए थोड़ा सा बेस बताया। अब हम क्वेश्चन पे चलते हैं, बहुत ध्यान से चलना। आ जाओ जी इस क्वेश्चन पे, मैं इसे y इक्वल टू करके लिख लूँ। अब मैं चाहता हूँ प्यारे दोस्तों, इनवर्स का एंगल बहुत बड़ा है, है ना भैया, तो मैं इसमें कोई ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन पुट करूँ और गाड़ी चले। प्यारे दोस्तों, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन पुट करने से पहले यहाँ मुझे पावर में कुछ प्लस दिख रहा है और मुझे इसे सबसे स्मॉलेस्ट टर्म में लिखना चाहिए, छोटी टर्म में लिखना चाहिए। यहाँ चार को भी मैं, फोर को भी मैं सॉल्व कर सकता हूँ। ऐसा सोचते हुए जरा ध्यान से देखें मैं अगला स्टेप क्या लिख रहा हूँ। साइन इनवर्स सॉल्व करने के लिए मैं इसे टू की पावर वन इंटू टू की पावर एक्स लिख सकता हूँ, टू की पावर वन इंटू टू की पावर एक्स लिख सकता हूँ। बेस से में पावर ऐड हो जाएगी, यही आएगा ना। नीचे भी बहुत ध्यान से देखना, क्या मैं इसे वन प्लस टू की पावर टू की पावर टू का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ? क्या मैं इस फोर को टू का स्क्वायर लिख सकता हूँ? प्यारे दोस्तों अगला स्टेप और ध्यान से देखना, sine inverse, this is inverse two into two की पावर एक्स अपॉन वन प्लस, ध्यान से देखो इसको मैं चेंज कर रहा हूँ, टू की पावर एक्स का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ, एक ही बात आएगी ना, सेम ही चीज है ना। अब सोचता हूँ जी ये कैसे होगा। अब हम सोचते हैं इनवर्स है, कुछ सिंप्लीफाई करने के बाद छोटी टर्म में बना लेने के बाद x की जगह ऐसा ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन पुट करूँ जिससे साइन इनवर्स है तो साइन बन जाए। मेरे दोस्तों इसके लिए मन में अब सारे फॉर्मूले आने चाहिए, फॉर्मूले आने चाहिए। देखना यही थे सारे फॉर्मूले, देखना यही थे ना भैया सारे फॉर्मूले। अब मैं सोचता हूँ मेरा कौन सा फॉर्मूला यहाँ पे काम करेगा। साइन इनवर्स है तो साइन बनाना चाहिए। साइन बनाने के मेरे फॉर्मूले ये दो हैं और ये एक है, और कॉस भी बन जाए तो कॉस का साइन में बना सकता हूँ। प्यारे दोस्तों टू, फिर टू की power x upon one plus two की पावर एक्स का होल स्क्वायर। जरा ध्यान से देखो, क्या ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर मैच करता हुआ लगता है? टू, फिर ध्यान से देखें टू की पावर x की जगह नहीं, टू की पावर x की जगह टेन होना चाहिए, वन प्लस टू की पावर x की जगह टेन होना चाहिए, तो मेरा ये सेम फॉर्मूला बन जाएगा। अब हम थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं, x की जगह नहीं पुट कर रहे, x की जगह पुट करने से मेरा कोई फॉर्मूला नहीं बनेगा। प्यारे मेरे दोस्तों इस क्वेश्चन में तो मुझे टू की पावर x की जगह पुट करना पड़ेगा tan theta. Are you got it? Put करो मेरे दोस्तों, y is equal to sine inverse, प्यारे दोस्तों क्या बन जाएगा, two tan theta upon one plus tan square theta. मजा आ गया, ध्यान से देखना, ये टू की पावर x की जगह पुट किया, Y equal to what it comes out to be, sine inverse, angle में बन जाएगा साइन टू थीटा। साइन से साइन कट गया, क्या बच गया दोस्तों, टू थीटा। अगर मैं थीटा की वैल्यू यहीं से निकालूं, यहीं से निकालूं, तो प्यारे दोस्तों थीटा की वैल्यू मेरी आएगी टेन इनवर्स टू की पावर एक्स, यही आएगी ना भैया। ध्यान से देख लो, थीटा की वैल्यू निकालनी है तो टेन को उधर ले जाना है, तो टेन इनवर्स टू की पावर एक्स। मैं ये वैल्यू को पुट कर दूं तो मेरे प्यारे दोस्तों मेरा फंक्शन बन जाएगा y equal to two tan inverse और एंगल टू की पावर एक्स। अब मजा आएगा प्यारे दोस्तों, मेरे पास थोड़ी सी जगह कम है, हम यहाँ पर जगह बना लेते हैं। बिल्कुल ध्यान से देखना, नाउ इट्स वेरी स्मार्ट. अब बिल्कुल ध्यान से देखना प्यारे दोस्तों, हम इस क्वेश्चन को ले आए। यहाँ पर क्या बन गया था मेरा, y equal to two into tan inverse two की पावर x। अब मेरा क्वेश्चन तो सिंप्लीफाई हो गया, लेकिन DERIVATIVE नहीं हुआ। DERIVATIVE कर दूं, differentiate with respect to x होता है प्यारे दोस्तों। अब बताना है आपको y का derivative d y by d x. प्यारे दोस्तों एक ही वेरिएबल है, two constant as easily as it is. Tan inverse का DERIVATIVE क्या होता है प्यारे दोस्तों, वन अपॉन वन प्लस थीटा बोले तो टू की पावर एक्स का होल स्क्वायर। देख लो टेन इनवर्स का DERIVATIVE टेन इनवर्स एक्स का क्या होता है, one upon one plus x square, तो टेन इनवर्स थीटा का क्या होगा, one upon one plus theta का होल स्क्वायर इन टू। अब मेरा DERIVATIVE हो गया दोस्तों बेस का, अब किसका करना है, एंगल का। एंगल के अंदर गड़बड़ है, DERIVATIVE चाहिए, मेरे को नहीं पता इसीलिए मैं ऐसे सिंबॉलिकली लिख दिया। DERIVATIVE अभी मैंने लिखा नहीं, यहाँ पे ऐसे लिख दिया DERIVATIVE ऑफ टू बाय टू की पावर एक्स का करना। टू की पावर एक्स का DERIVATIVE सीधा होता ही नहीं, उसे मैं बाजू में यहाँ पर लिख लिया। टू की पावर एक्स का DERIVATIVE करके आया, लॉग लेना पड़ा, फिर DERIVATIVE किया, तो क्या आया मेरे दोस्तों, टू की पावर एक्स का DERIVATIVE टू की पावर एक्स लॉग टू। इसकी इस वैल्यू को यहाँ पर पुट कर दें तो मेरे दोस्तों मेरा फाइनल आंसर क्या होगा, ध्यान से देखें, d y by d x equal to two ऊपर as it is upon one plus, क्या मैं इसे सॉल्व करके फोर की पावर एक्स लिख सकता हूँ प्यारे दोस्तों, इन टू टू की पावर एक्स का DERIVATIVE क्या बन जाएगा दोस्तों, ये टू की पावर एक्स का DERIVATIVE ये रहा, टू की power x log two. This is my wonderful answer प्यारे दोस्तों, बहुत स्मार्ट क्वेश्चन है, ध्यान से देखें। पहले थोड़ा सिंप्लीफाई किया, फिर पुट करा, टू की पावर एक्स की जगह हमने पुट किया टेन थीटा, फॉर्मूला बन गया। इसका DERIVATIVE क्या चेन रूल से हुआ, लेकिन एंगल में पावर एक्स से सीधा नहीं कर सकते, उसको अलग से सिंप्लीफाई करके कर लिया। मैं यहाँ पे जरूरत नहीं है एग्जाम में ये करके दिखाने की, सीधा कह सकते हैं DERIVATIVE ऑफ, ये फॉर्मूला नोट कर लेना, नया फॉर्मूला मानो। ए की पावर एक्स का DERIVATIVE क्या होता है प्यारे दोस्तों, ए की पावर एक्स लॉग ए। क्या ये फॉर्मूला हमने यहाँ यूज किया? करो दोस्तों, ध्यान से करो, अच्छे से करो, समझ के करो।
मेरे दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ध्यान से देखना कैसे सोचें। मेरा फंक्शन है यहाँ y equal to sine inverse और उसका एंगल क्या है दोस्तों, under root one plus x by two. अरे बताओ इनवर्स का एंगल छोटा है या बड़ा? जब भी इनवर्स का एंगल बड़ा हो तो मैं सीधा DERIVATIVE नहीं करूंगा मेरे दोस्तों, पहले मेरे प्यारे दोस्तों मैं इसे सिंप्लीफाई करूंगा। अब सवाल ये उठता है रूट वाले को सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, कोई सीधा फॉर्मूला तो नहीं लगेगा। तब हम पिछली क्लास में आपके साथ चर्चा कर चुके हैं कि अगर कभी भी रूट आ जाए तो दो नियम लगेंगे। पहला नियम, ऐसा ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन पुट करो जिससे रूट कट जाए, रूट सॉल्व हो जाए। पहला नियम दोबारा बोलो, तेज से बोलो, x की जगह put such a trigonometry function such that root, under root, cube root, square root should be removed. फिर दूसरा नियम, पूरे को सॉल्व करके सिंप्लीफाई करके, साइन इनवर्स है तो साइन आना चाहिए, टेन इनवर्स है तो टेन आना चाहिए, सेक इनवर्स है तो सेक आना चाहिए। Are you got it? प्यारे दोस्तों अब मुझे x की जगह ऐसा ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन पुट करना है जिससे रूट खुले। अगर मैं साइन पुट करूं, बड़े ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है, साइन पुट कर दूं तो वन प्लस साइन थीटा का तो फॉर्मूला ही नहीं बनेगा कोई, तो साइन नहीं पुट कर सकता क्योंकि फॉर्मूला नहीं बन रहा। फिर क्या पुट करूं, कॉस। अरे वन प्लस कॉस थीटा का तो फॉर्मूला होता है मेरे दोस्तों, जरा देखो ये वाला है ना formula, one plus cos theta का क्या formula, two cos square theta by two, दो से नीचे वाला टू कट जाएगा और स्क्वायर से रूट कट जाएगा, तो रूट सॉल्व हो रहा है। अब ज्यादा स्मार्ट क्वेश्चन स्टार्ट हो गए मेरे दोस्तों, ध्यान से इसे करना। पहले मैंने साइन पुट करके देखा, सॉल्व नहीं हुआ, तो क्या पुट करके देखा, कॉस। पेपर में आया तो एक एक करके ध्यान से मन में पहले चेक करना फिर करना। प्यारे दोस्तों अब पुट कर लेते हैं, पुट करूं तो क्या आ जाएगा, y equal to sine inverse under root one plus x की जगह कॉस थीटा बाय टू। हम पूरा प्लान कर चुके हैं चेस की तरह इस गेम को, तो ये बिल्कुल आसान सा है। टू कॉस थीटा का formula two cos square theta by two, oh this is wonderful, two two से स्ट्रक हो जाएगा। Y is equal to sine inverse, अरे रूट से कॉस स्क्वायर से रूट कट गया, क्या बच गया दोस्तों, कॉस थीटा बाय टू। हाँ मजा आ गया, लेकिन एक गड़बड़ है, ये तो साइन है, ये तो कॉस बन गया। प्यारे दोस्तों हमने पहले पढ़ा था क्या कॉस का साइन बनाया जा सकता है, इलेवेंथ का वही फॉर्मूला, कॉस का साइन बनाया जा सकता है 90 माइनस ए करके ना प्यारे दोस्तों। प्यारे दोस्तों ध्यान से इसे यूज कर लें। अब यहाँ पे y equal to sine inverse sine 90 minus theta by two है ना एक ही जगह, साइन से साइन इनवर्स कट गया, क्या बच गया दोस्तों, pi by two minus theta by two. अरे थीटा की वैल्यू देखना यहीं से निकालोगे ना, क्या आएगी मेरे दोस्तों थीटा की वैल्यू यहाँ से, थीटा की वैल्यू आएगी कॉस इनवर्स एक्स, तो ये वैल्यू को इसमें पुट कर दें तो मेरा फंक्शन क्या बन गया, y equal to pi by two minus one by two, बाहर ले लिया थीटा की जगह कॉस इनवर्स एक्स। प्यारे दोस्तों अब क्या करूं, इसका DERIVATIVE कर दूं, y का derivative dy by d x, pi by two का zero minus half as it is, cos inverse x का derivative one upon minus one upon under root one minus x square. I got my this wonderful answer. थोड़ा सिंप्लीफाई हो जाएगा, अच्छा सा है, ध्यान से करना, अच्छे से करना, समझ के करना। ये फॉर्मूले में लिख के रखा इसलिए ताकि हम मैच कर सकें कौन सा लगेगा कौन सा नहीं लगेगा। आ, पेपर में करते वक्त या धीरे धीरे प्रैक्टिस हो जाएगी तो साइकिक माइंड में फॉर्मूले आपको लिखे हुए दिखाई देंगे। प्यारे दोस्तों प्रैक्टिस करनी है, अच्छे से करना है, जम के करना है, समझ के करना है। आओ मेरे मित्रों, ये एक और भी बहुत सुंदर सा क्वेश्चन है, आ, ये भी बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन है लेकिन एनसीईआरटी में नहीं है। आ, बहुत ध्यान से इसे देखें। The question is y is equal to y is equal to tan inverse का एंगल ध्यान से देखना, under root one plus x square minus x. Inverse का एंगल बहुत बड़ा है इसीलिए मैं chain rule, product rule, quotient rule से DERIVATIVE नहीं करूंगा, मैं इसे पहले सिंप्लीफाई करूंगा। अब सिंप्लीफाई के नियम थे प्यारे दोस्तों, नियम था x की जगह ऐसा ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन पुट करें जिससे कि पहले रूट अंडर रूट रिमूव हो जाए, फिर पूरे को सॉल्व करके tan inverse है तो tan बनना चाहिए। मैं एक एक करके प्रयोग करूंगा, ध्यान से चलना। सबसे पहले मैं पुट किया साइन थीटा चेक करने के लिए। प्यारे दोस्तों one plus sine square theta का तो कोई फॉर्मूला नहीं होता, one minus sine square theta का होता है, one plus sine square theta का कोई फॉर्मूला नहीं होता, बात नहीं बनी। कॉस पुट करूंगा, one plus cos square theta का कोई फॉर्मूला नहीं होता, रूट नहीं कट रहा। अब साइन से नहीं चली, ऐसी सिलसिलेवार साइन कॉस, अब क्या पुट करके देखूं, tan theta, one plus tan square theta का तो फॉर्मूला मजेदार है, होता है, क्या होता है प्यारे दोस्तों, सेक्स स्क्वायर थीटा, रूट कट जाएगा। इसीलिए मेरे दोस्तों मैं यही टेन थीटा पुट करूं, y equal to tan inverse under root one plus tan square theta minus x की जगह टेन थीटा ना पुट करो, सिंप्लीफाई करो, टेन इनवर्स प्यारे दोस्तों under root sec square theta आ गया, स्क्वायर से रूट कट गया। अब मेरे दोस्तों रूट तो सॉल्व हो गया, लेकिन इस पूरे को सिंप्लीफाई करके मुझे टेन भी तो बनाना है, तब हम कैसे चलें, आगे चलें। सेक टेन का तो हम सीधा sec theta minus tan theta का कोई फॉर्मूला नहीं जानते, पर हमने टेंथ में पढ़ा था जब भी कहीं ट्रिग्नोमेट्री में स्ट्रक हो जाएं तो साइन कॉस में सबको चेंज कर लें। तो मेरे दोस्तों सबको साइन कॉस में चेंज कर लें। सेक का क्या हो जाएगा, one by cos theta, tan का क्या हो जाएगा, sine theta by cos theta. मेरे दोस्तों अरे ये तो मजा आ गया, एलसीएम ले लें, टेन इनवर्स क्या बनेगा LCM, one minus sine theta upon cos theta. अब क्वेश्चन बड़ा स्मार्ट है, ध्यान से चलना प्यारे मेरे दोस्तों। अब मैं क्या करूं, ऊपर मेरे पास बना वन माइनस साइन थीटा, उसका फॉर्मूला मैं नहीं जानता, लेकिन मैं ये जानता हूं अगर वन माइनस साइन की जगह कॉस होता तो मजा आ जाता। इसका फॉर्मूला हमने पढ़ा है two sine square theta by two बन जाता ना। ऊपर यहाँ गड़बड़ है, इसकी जगह क्या होना चाहिए, कॉस। वन माइनस साइन का कोई फॉर्मूला नहीं होता, तो हम डीपर सोचते हैं कैसे करें, फंस गए। कॉस होता तो बात बन जाती। क्या साइन का कॉस बना सकते हैं? हाँ मेरे दोस्तों बिल्कुल बना सकते हैं। कोई मित्र बता दो कैसे बना सकते हैं। आप कहेंगे sine A equal to cos 90 minus A बन जाएगा ना प्यारे दोस्तों। बनाओ, अब मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना। Y equal to tan inverse में बनाया one minus cos 90 minus theta, one minus cos sine का कॉस 90 माइनस थीटा, ऐसा करने से ये फॉर्मूला लग जाएगा। पर मेरे दोस्तों मुझे सोच के बताओ कि मैं नीचे cos theta as it is लिख दूं, सोच के बताना है। बहुत बढ़िया मेरे दोस्तों, ट्रिग्नोमेट्री पढ़ते वक्त हमने लास्ट क्लास में भी कहा था, नाइन टेंथ में ही पढ़ा था, इलेवेंथ में ही पढ़ा था, ऐसा ट्राई करना है कि एंगल सेम रहे। अगर ऊपर का एंगल 90 माइनस थीटा हो गया तो नीचे का भी एंगल 90 माइनस थीटा मुझे बाय फोर्स बनाना पड़ेगा। सो मेरे दोस्तों कॉस थीटा की जगह मैं साइन 90 माइनस थीटा लिखूं। एंगल सेम बना के रखना, नहीं तो ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन फंस जाएंगे। प्यारे दोस्तों क्या इतनी बात समझ में आई? ऊपर अब फॉर्मूला हम लगा सकते हैं, लगा दें दोस्तों वो formula, y equal to tan inverse one minus cos theta का क्या formula, two sine square theta by two. इसका टू से अगर मैं डिवाइड करूं तो दोनों की टू से डिवाइड करूंगा तो क्या बनेगा, थीटा बाय टू की टू से डिवाइड करूंगा तो pi by four minus theta की टू से डिवाइड करूंगा तो थीटा बाय टू। अब फिर कीमती बात, ऊपर वाला एंगल मेरा हाफ हो गया तो नीचे वाला एंगल का भी मुझे हाफ एंगल फॉर्मूला लगाना चाहिए। क्या साइन थीटा का कोई हाफ एंगल फॉर्मूला पढ़ा था मेरे दोस्तों? बिल्कुल पढ़ा था, two sine theta by two cos theta by two पढ़ा था ना ये। तो नीचे वाले इस साइन थीटा का मैं फॉर्मूला लगा दूं ताकि मेरा एंगल सेम बन के रहे। Two sine theta by two करूंगा तो pi by four minus theta by two cos pi by four minus theta by two.
दोबारा देख लेना, वन माइनस कॉस थीटा का formula two sine square theta by two हो गया और नीचे साइन थीटा का ऊपर हाफ एंगल फार्मूला लगाया है तो एंगल सेम बनाने के लिए नीचे भी हाफ एंगल फार्मूला ये वाला हमने लगा दिया। प्यारे दोस्तों ये तो मजा आ गया, टू से टू कट गया, स्क्वायर एक साइन से एक साइन कट गया। प्यारे दोस्तों एक साइन अपॉन एक कॉस, मजा आ गया, ये तो बन गया टेन इनवर्स, टेन इनवर्स क्या बन गया, sine theta upon cos theta equal to tan pi by four minus theta by two. Tan से टेन इनवर्स स्ट्रक हो जाएगा प्यारे दोस्तों, it comes out to be pi by four minus theta by two. अब मजा आ गया, थीटा की वैल्यू देखना मैं यहां से निकाल के पुट कर दूं, क्या निकलेगी यहां से थीटा की value, tan inverse x, one by two as it is, theta की वैल्यू टेन इनवर्स एक्स। क्या ये आ गया प्यारे दोस्तों? यहां से वैल्यू निकाल के मैंने पुट कर दी। अब DERIVATIVE कर दें, dy by d x equal to zero minus half as it is, tan inverse x का derivative one upon one plus x square, we got the answer. This is wonderful. एक बार मैं रिपीट करूंगा सारा क्वेश्चन, बहुत शानदार था दोस्तों। सबसे पहले हमने साइन पुट करके देखा, रूट नहीं खुला, कॉस पुट करके देखा, रूट नहीं खुला, तो क्या पुट किया, tan, one plus tan square theta का formula sec square theta, root cut गया। अब पहली हर्डल सॉल्व हो गई, रूट आए तो दो हर्डल होती हैं, पहले ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन पुट करो such that root should be removed, वो हो गया। फिर दूसरी हर्डल सॉल्व करके टेन इनवर्स है तो टेन बनाना है, मेरे पास कोई चारा नहीं था, मैंने साइन कॉस में चेंज किया, मजा आ गया, एलसीएम लिया, यहाँ फंस गया मैं। अब क्या करूं मेरे दोस्तों, वन माइनस साइन का कोई फॉर्मूला नहीं होता, लेकिन cos one minus cos theta का फॉर्मूला होता है, तो साइन का कॉस बना लिया। एंगल सेम बनाने के लिए नीचे कॉस थीटा का भी साइन 90 माइनस थीटा लगाया, वन माइनस कॉस थीटा का फॉर्मूला लगाया, साइन थीटा का हाफ एंगल फॉर्मूला लगाया, एंगल सेम बना के रखे, एंगल सेम बना के रखे, ये इंपॉर्टेंट है, इसको सबसे ज्यादा ध्यान से देखना। कट गया, मजा आ गया, टेन पुट कर दी थीटा की वैल्यू, DERIVATIVE कर दिया, गॉट दिस वंडरफुल आंसर। प्यारे दोस्तों साथ के साथ करते चलना, हो सके अगर मैं आगे निकल रहा हूं तो वीडियो को पॉज करना और पहले कंसेप्ट को सीखना, तुम्हारा सीखना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से करें। आओ मेरे दोस्तों, ये तो बहुत मज़ेदार और शानदार क्वेश्चन है, बिल्कुल ध्यान से इसे देखना। मैं फंक्शन को एक बार निकाल लूं, क्या है ये function, y is equal to tan inverse X की power one by three plus a की power one by three upon one plus one minus x की पावर वन बाय थ्री और ए की भी पावर वन बाय थ्री। मेरे दोस्तों इनवर्स का एंगल बड़ा है, इसीलिए मैं सीधा चेन रूल और क्वोशेंट रूल से DERIVATIVE नहीं करूंगा, पहले से सिंप्लीफाई करूंगा। नियम के अकॉर्डिंग मुझे इनवर्स में x की जगह ऐसा ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन पुट करना है जिससे इसको पूरे को सॉल्व करके टेन बने। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सोचता हूँ प्यारे दोस्तों, वो टेन टू ए का नहीं लगता, टेन थ्री ए का नहीं लगता, लेकिन एक फॉर्मूला याद आता है टेन ए प्लस बी का, आपको जरूर याद होगा। क्या फॉर्मूला था, किसी को याद आया तो बताओ ना जी। Tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, यही था ना प्यारे दोस्तों। ध्यान से देखो, क्या ये इस फॉर्मूले जैसा नहीं है? This is, this is tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. ध्यान से देखो सारा फॉर्मूले को, बिल्कुल एज it is है। तब मेरे दोस्तों अगर मैं ये फॉर्मूला बनाना चाहता हूं तो इसमें एक ट्रिग्नोमेट्री टेन ए नहीं पुट करूंगा, बल्कि टेन ए और टेन बी दोनों पुट करूंगा। बिल्कुल इस फॉर्मूले को देख के बताना प्यारे दोस्तों, एक्स की जगह पुट करूं या एक्स की पावर वन बाय थ्री की जगह, इस पूरे की जगह टेन ए बना दूं, इस पूरे की जगह यही फॉर्मूला बनाना है तो a की पावर वन बाय थ्री जो कि कांस्टेंट है उसकी जगह भी मैं टेन बी पुट कर दूं। This is very important दोस्तों। एक ही क्वेश्चन में हम इस खास क्वेश्चन में दो दो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पुट कर रहे हैं, यही इसकी सुपर स्पेशलिटी है। आइए पुट कर दें। अब तो आपको दिख रहा होगा ये बहुत मज़ेदार सा हो गया। तो प्यारे दोस्तों this comes out to be tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. Now we can use its formula. ध्यान से देखें, फॉर्मूला लगा लें, tan inverse tan A plus B। अरे मजा आ गया, tan से tan inverse स्ट्रक हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, क्या बच गया A plus B। अरे A की वैल्यू ध्यान से देखना, A की वैल्यू यहीं से निकालोगे ना, यहां से a की वैल्यू क्या आएगी दोस्तों, a की वैल्यू आएगी tan इनवर्स x की पावर वन बाय थ्री, उधर ले जाएंगे ना। B की वैल्यू क्या आएगी, tan इनवर्स a की पावर वन बाय थ्री। ये दोनों वैल्यू उठा के जो कि मैं यहाँ से निकाली इसमें पुट कर दूं, मेरे पास नीचे जगह नहीं, मैं इस साइड आ जाऊं, तो मेरे दोस्तों क्या बन जाएगा, y equal to tan inverse x की पावर a की वैल्यू पुट कर रहा हूं दोस्तों one by three plus b की वैल्यू पुट कर रहा हूं दोस्तों, यही है ना b की वैल्यू, tan इनवर्स एंगल में a की पावर वन बाय थ्री, ये भी इसका एंगल ही था ना दोस्तों, बिल्कुल देख लेना a और b और a और b की वैल्यू पुट कर दी। सिंप्लीफाई तो हो गया दोस्तों। अब इसका DERIVATIVE करें d y by d x, बहुत ध्यान से। अब बताओ इसका एंगल गड़बड़ है, सीधा करूं प्रोडक्ट रूल, क्वोशेंट रूल या चेन रूल? अरे एंगल गड़बड़ हो तो चेन रूल लगाते हैं दोस्तों। DERIVATIVE कैसे करें, टेन इनवर्स का DERIVATIVE, टेन इनवर्स एक्स का DERIVATIVE होता है one upon one plus x square, tan inverse theta का DERIVATIVE होगा one upon one plus theta square, theta के रिस्पेक्ट में, तो इसका क्या होगा one upon one plus theta बोले तो एक्स की पावर वन बाय थ्री का होल स्क्वायर, देखना यही होगा ना, बेस का हो गया, बेस का हो गया। अब एंगल की बारी, इसका एंगल का बताओ दोस्तों, एंगल का DERIVATIVE होगा एन एक्स की पावर एन माइनस वन, आ गया इसका DERIVATIVE. मेरे प्यारे दोस्तों मजा आ गया। अब मैं चाहूंगा आप मुझे इसका DERIVATIVE बताएं, इसका DERIVATIVE बिल्कुल ध्यान से। मैं चाहूंगा, मैं एक मिनट रुक रहा हूं, आप बताओ, सब बताओ। वेरी गुड, शाबाश, सबको बताना है। अच्छा सब लिख लो पहले, करके बताओ, सब बताओ इसका। मैं एक मिनट रुकूंगा, खेल है, देखते हैं कौन जीतता है। प्यारे दोस्तों बिल्कुल ध्यान से, इसका DERIVATIVE आपने लिखा होगा टेन इनवर्स ए की पावर वन बाय थ्री का। मुझे नहीं पता प्रोडक्ट क्वोशेंट चेन कौन सा रूल लगाओगे, शायद चेन लगाओगे, कोई कहेगा प्रोडक्ट क्वोशेंट, मुझे नहीं पता, आप सोचो लगाओ। प्यारे दोस्तों करो करो करो, जल्दी से करो। वेरी गुड, बहुत मित्रों ने कर लिया। अब क्या आया, चिल्ला के बताना है, मैं वहीं पे कान लगा के जहाँ पे आप हैं वहीं पे सुन रहा हूँ हवा में। ध्यान से बोलें, तेज से बोलें, बहुत बढ़िया। कई मित्रों ने बिल्कुल ठीक किया है, ध्यान से सुन लें। कुछ मित्रों ने शायद हो सकता है गलत किया हो। प्यारे दोस्तों अगर आपने सही किया हो तो मैं जीत पाऊंगा। ध्यान से सुनना, क्या आप ध्यान से देखना, इसमें कहीं वेरिएबल है, वेरिएबल होते हैं एक्स और वाई, कहीं वेरिएबल है? अरे नहीं है, वेरिएबल एक्स नहीं वाई नहीं, तो होल टर्म is constant. इसीलिए प्यारे दोस्तों कांस्टेंट का DERIVATIVE जीरो। चेक कर लेना, लोग इस पे गलती करते हैं, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेना। आ, प्यारे दोस्तों क्या ये नहीं आया या आ गया? They are very smart. दोस्तों इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन के अंदर हम दो चैप्टरों को इकट्ठा सीख रहे हैं। एक चैप्टर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री जिसमें खाली सिंप्लीफाई करना आता है, यहाँ तक DERIVATIVE के हम अंदर DERIVATIVE भी सीख रहे हैं। तो दो धारी तलवार है ये, ध्यान से समझना, अच्छे से करना, मजा आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आज के क्लास को हम इतना ही रोकते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। जय हिंद।